ने ऐसा बयान दिया, मैं शर्मिंदा हूँ। बोलेंगे आप?
क्या एक ही बात हम बोल रहे हैं, क्या जेपी नड्डा जी और Anurag Thakur का स्टेटमेंट को सपोर्ट किया?
अच्छा जेपी नड्डा ने Anurag Thakur को सपोर्ट किया तो आप हिंदुओं के भगवान को गाली देंगे देश भर में। गाली देते रहेंगे आप।
Hindu Hindu religion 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 Trinamool party को मत चाहिए।
और ये कह के निकल जाएँगे कि जेपी नड्डा ने Anurag Thakur को सपोर्ट किया था, इसलिए हम गाली दे रहे हैं तुम्हारे भगवान को।
तृणमूल पार्टी हर एक रिलीजन के लिए काज कर, काम करता है।
तो क्यों चुटकुला बना रहे थे वो?
ये बीजेपी जैसा पॉलिटिक पॉलिसी नहीं है कि एक पार्टी एक रिलीजन एक nation.
पूछा आपने बुला के उनको, क्यों चुटकुला बना रहे हो?
One party, it is not the BJP's policy of one party, one nation and one religion.
आपने पूछा उनको बुला के? आपने, sir, ये बीजेपी के नेता हैं Kalyan Banerjee.
Trinamool Trinamool Congress is the most secular party of the Trinamool party is the most secular party presently in the country.
ये बीजेपी के नेता हैं Kalyan Banerjee. ये बीजेपी के नेता हैं Kalyan Banerjee. Sir, ये सेकुलरिज्म है कि आप एक धर्म के पूजे जाने वाले, भगवान कहे जाने वाले लोगों का मजाक बनाएँ, उन पर चुटकुले सुनाएँ लोगों के बीच में खड़े होके। ये सेकुलरिज्म है।
हम तो फिर से बोल रहे हैं, कोई कोई अगर इंडिविजुअल कुछ बोल दिया तो वो, वो पार्टी का इंडो स्टेटमेंट नहीं है।
Sir,
Trinamool Congress never believe in this type of.
Kalyan Banerjee को आप कोई कह रहे हैं, लगातार कह रहे हैं कि कोई अगर कुछ बोल दिया, संबित पात्रा, क्या कल्याण बनर्जी कोई है TMC में? एक। दूसरा, क्या यह जस्टिफाई हो सकता है यह कहकर कि Anurag Thakur के बयान पर जेपी नड्डा और प्रधानमंत्री चुप रहे थे, तो इसलिए इस पर ममता बनर्जी और हम पल्ला झाड़ रहे हैं?
देखिए रोहित जी, पहली बात तो है कल्याण बनर्जी, आपको जान के आश्चर्य होगा कि Kalyan Banerjee member of parliament है और उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी का नाम श्री रामपुर है। मतलब उनके कॉन्स्टिट्यूएंसी के नाम में भगवान श्री राम का नाम आता है और जिस प्रकार की अभद्र टिप्पणी उन्होंने माता सीता पे किया है, करोड़ों लोग आपका चैनल को देख रहे होंगे, आपके चैनल में अभी बंगाली की जो टिप्पणी थी शायद समझ नहीं पाए होंगे, आपने सबटाइटल तो दिखाया, मगर फिर भी मैं लोगों को समझाने के लिए कह देता हूं कल्याण बनर्जी ने क्या कहा। कल्याण बनर्जी ने कहा कि मां सीता आके भगवान राम को कह रही हैं कि मैं तो सौभाग्यवती हूं, मैं तो सौभाग्यवती हूं जो मुझे रावण ने अपहरण किया। अगर आपके चेला लोग, मतलब राम भगवान के भक्त जो गेरुआ पहनते हैं, अगर उन्होंने मुझे अपहरण कर लिया होता तो मेरा वही हश्र होता जो हाथरस की एक महिला के साथ या हाथरस की जो विक्टिम थी उनके साथ जो हुआ था वही मेरे साथ होता। मैं पहले तो माँ चरण, माँ सीता के चरणों में नमन करके कहता हूं कि हे माँ, हम सबको माफ करो। किस प्रकार का डिस्कोर्स। और मैं कल, कल्याण बनर्जी से कहूंगा, कल्याण जी आप शुक्र मनाइए कि आप कल्याण बनर्जी हैं और आपने मां सीता के खिलाफ कहा। अगर कल्याण बनर्जी ने अभी अल्लाह जी के खिलाफ या किसी और धर्मगुरु के खिलाफ कहा होता तो कमलेश तिवारी वाला हाल होता। क्या हुआ था कमलेश तिवारी का, आप याद करिए क्या कहा था कमलेश तिवारी ने और कमलेश तिवारी के साथ क्या हुआ था। मुझे आज कष्ट हो रहा है, यहां वारिस पठान बैठे हैं और यहां मैं लड़ रहा हूं किसके साथ, मैं यहां लड़ रहा हूं शांतनु सेन के साथ। ये शांतनु सेन अपने आप को हिंदू कहते हैं, ये कहते हैं कि मैं बहुत बड़ा हिंदू हूं। काहे के हो, काहे के हो? आप जैसे लोगों के कारण, और please don't mind my words, आप जैसे जयचंदों के कारण हिंदू धर्म का पतन हुआ है हमेशा।
लेकिन संबित जी, इसमें दूसरे धर्म को क्यों लाना?
ये एक अनंत तक जाने वाला देश।